तो दिखू बाइ लोग आज के डेक में इंडिया में सब 4 मिटर कॉंबैक्ट SUV सेग्मेंट को काफी ज़्या पसंद किया जा रहा है और इस सेग्मेंट के अंदर आपको काफी दा Used कॉमपेडिशन तग्रिछी देखने को मिल जाएगी और इस सेग्मेंट के अंदर जितनी भी कारें इंडियेट मार्केट में विक रही है उनका सेल आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा यानि यहाँ पर एक यूनिट का मतलब होता है एक कार तो यहाँ पर आपको एक्सवी त्री डबलो के सेल्स में थोड़ी सी इंप्रूमेंट देखने को मिल जाएगी क्यूंकि लास्ट यार के मार्च में एक्सवी त्री डबलो के 4,140 यूनिट बिकेत है यहाँ पर आपको लगबग 24% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी जिन लोग को गाड़ी चलाने के मज़े लेने है वो लोग एक्सवी त्री डबलो को डेफिरेंटली कंसिडर कर सकते हैं ड्राइविंग के हिसाब से यह कार काफिस ददा प्राक्टिकल है लेकिन इस कार के अंदर भी आपको थोड़े स देखने को मिल जाएंगे जैसे के इसके अंदर आपको थोड़ा सा कम बूर्ट स्पेस मिलेगा इसका इंटर ठोड़ा सा आउट्डेटेड है यह आपको थोड़ा सा पुरानी वाइब देगा इसके अलावा इसकार के अंदर आपको उतने ऐडवांस फीचा सा नहीं सबस्क्राइब की लिगते हैं के साथ लख्बग 17 किलोमेटर पर लिटर का मालेज यह देती हैं तो मैं डेफिनेटल आपको XV3W को recommend करना चाहूंगा इस कार को safety में 5 star ratings भी मिले है और ये कार चलाने की सबसे काफे जदा बहतरी ने फोर्थ पोजिशन पर किया की Sonate आई है और किया Sonate के पिछले में ने 8,677 unit भी कहे लेकिन पिछले साल के मार्च में 6,871 unit भी कहे थे तो यहापर आपको किया Sonate के sales में लगबगर 26% की growth देखने को मिल जाएगी हलाकि किया की Sonate भी काफे बहतरी इनकार है इसका लुक आपको अच्छे खासा देखने को मिल जाएगा इसके इंटरेर में आपको अच्छे खासे features देखने को मिल जाएगे लेकिन बहुत ज़लती किया कमपनी Sonate का facelip model इंडिया में लांच करेगी जिसके exterior में काफे ज़द बदलाव किये जाएगे और इसका इंटरेर भी आपको completely नया देखने को मिल जाएगा हलाकि इसका facelip model इस दिवाली के असपस इंडिया में लांच हो सकता है या फिर उससे पहले किया कमपनी इसको इंडिया में लांच कर सकती है और Sonate के facelip model के अंदर और एक बड़ा update दिया जाता है लेकिन बहुत जल्द किया Sonate के अंदर आपको cng kit का option मिल जाएगा आज क्या Sonate के अंदर दो पेट्रोल और एक डीजल इंजिन का option दिया जाता है और यह कार लगबग 18 km पर लीटर से लेकर 24 km पर लीटर का mileage दे देती है अगर मैं कीमत की बात करू तो Sonate की की स्टार्ट होती है 7,79,000 रूपीज से और इसके टॉप मोडल की एक्षोर्म प्राइज 14,89,000 रूपीज तक चले जाती है लेकिन एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान में रख सकते हैं इस कार के अंदर आपको सेफटी थोड़ी से कम मिलने वाली है इस सेगमेंट के अंदर आ आप किया सोनेट को डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं थर्ड पोजिशन पर हुंडाइ की वेन्यू आई है जो काफी बहतरी नतरके से परफॉर्मस दे रही है और पिछले मैने हुंडाइ वेन्यू के 10,024 यूनिट भीके है लेकिन लास्ट यर के मार्च में 9,220 यूनिट भीकेते तो यहाँ पर आपको हुंडाइ वेन्यू के सेल्स में लगबग 9% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी इसका फेसली मॉडल जब से इंडिया में लांच हुआ है तब से हुंडाइ वेन्यू के सेल्स में काफी जदा इंप्रॉमेंट हो चुकी है इसका एक्स्टरिय के अंदर आपको सेम इंजिन स्पसिफिकेशन मिलेगा जो कि किया सोनेट के अंदर दिया जाता है यानि दो पेट्रोल और एक डीजल इंजिन के साथ हुंडाइ वेन्यू इंडियन माकेट में आती है और यह कार भी लगबग 18 से लेकर 24 किलिमेटर पर लेटर का माइलेज द ज्यादा है एस कंपेर्ट टू हुंडाइ की वेन्यू हुंडाइ वेन्यू की कीमत आपको थूड़ी सी कम देखने को मिल जाएगी सेकेंड पोजीशन पर टाटा की नेक्सन आई है जो पीछले कुछ महनों से फर्स्ट पोजेशन पर रहती थी लेकिन अब सेकेंड नंबर पर आ चुकी है और टाटा नेक्सन के पिछले मैंने 14,769 यूनिट बिके है और लास्ट येर के मार्च में 14,315 यूनिट बिके थे यहां पर आपको टाटा नेक्सन के सेल्स में लगब के 3% की ग्रोध देखने को मिल जाएगी लेकिन इस सेग्मेंट के अंदर टाटा नेक् इसका रोड प्रेसंस आपको अच्छा गासा देखने को मिल जाएगा और इसके इंटरियर में टाटा ने काफी ज़दा इंप्रूमेंट्स करें है रिसेटली टाटा ने इसका रेड डार्क एडिशन मॉडल लॉंच या था अगर आपको इंटरियर ठोड़ा सा हटके चाहि लेकिन बहुत जल्दी टाटा नेक्सवन के अंदर आपको कंपने फिटिड सी एंजी किट का ऑप्शन भी मिल जाएगा इसके अलावा टाटा नेक्सवन के फेसली मॉडल की फिलाल के लिए टेस्टिंग चल रही है इसके बहुत सरे वीडियोज आउट हो जुके हैं बहुत सेवन लाग एटी थाउजन रूपीज से शुरू होती है बेस मॉडल की एक्शन रूम प्राइज और टॉप मॉडल की एक्शन रूम प्राइज फॉर्टीन लाग थर्टी फाउजन रूपीज तक चली जाती है तो 2023 में टाटा नेक्सवन आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकत है इसका लूग भी बैतरी ने इंटरेर भी अच्छा खासा है और ड्राइविंग की साफ से यह कार आपको बिल्कुल भी डिसपॉइंट नहीं करेगी पहले नंबर पर मारुटी सुजगी की ब्रेज आई है हाला कि फेप के महिने में भी ये फर्स्ट पोजेशन पर आई थ ब्रेजा के 16,227 यूनिट विके लेकिन लास्ट येर के मार्च में 12,449 यूनिट विके थे तो यहाँ पर आपको लग बगए 30% की ग्रोध देखने को मिल जाएगी आज के डेट में ब्रेजा के अंदर एक पेट्रोल और एक सीएंज किट दिया जाता है जिसके तेरिये कार पेट्रोल में 18 से लेकर 20 का माइलेज दे देती है और सीएंज किट के साथ इसका माइलेज क्लेम किया है 25.51 किलोमेटर पर केजी का ब्रेजा की कीमत स्टार्ट होती है 8,19,000 रूपीज से और इसका टॉप मोडल 14,000 रूपीज तक चला जाता है तो यहाँ पर यह पर ये 5 कारों को इंक्लूड नहीं किया है उन्हों दोनों ही कारों के सेल आपको थोड़ा सा कम देखने को मिल जाएगा तो इन पाच कारों में से आपको कौन सी कार सबस्दद अच्छे लगती है कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता दिना और इसके बाद मैं टॉप 25 मोस सेलिंग एस को आउन करके रखना है